ठीक है, चलो नेक्स्ट, वीडियो पॉज करो और सॉल्व करने की कोशिश करो। ये कहता है एक इलेक्ट्रॉन है, अब उसकी इनिशियल वेलोसिटी एक्स एक्सिस में पहले से है। चलो यहाँ क्वेश्चन समझने की कोशिश करते हैं। अगर यहाँ मैं electric field लगा दूं प्लस माइनस, इधर मेरा electric field है, चलो मान लिया मेरा electric field इधर को डायरेक्शन में है और ये माइनस प्लेट है, तो हमने इसमें एक इलेक्ट्रॉन छोड़ दिया और इलेक्ट्रॉन की इनिशियल वेलोसिटी जो है वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस में है। तो अगर पॉजिटिव एक्स एक्सिस में है तो हमें electric field की डायरेक्शन बदलनी पड़ेगी, आ, क्योंकि उससे वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज हो जाएगा बच्चों। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कोई ना, हम, हम लोग इसको इधर कर लेते हैं सॉल्व। अगर एक इलेक्ट्रॉन है और उस इलेक्ट्रॉन की जो वेलोसिटी है वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस में है, v i cap, v naught i cap initially t is equal to zero पर उसकी जो वेलोसिटी है, t is equal to initial मतलब t is equal to zero पर वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जा रहा है और and electric field negative x axis में है, ऑब्वियसली होना भी चाहिए। और जो electric field है वो इधर की डायरेक्शन में है निगेटिव एक्स एक्सिस में, मतलब ये प्लस टर्मिनल होगा और ये माइनस टर्मिनल होगा, ऐसा कुछ मतलब electric field होगी। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है वो इधर की डायरेक्शन में जा रहा है, तो इस पे जो फोर्स लगेगा ऑब्वियसली electric field के अपोजिट फोर्स लगेगा और उसकी वैल्यू एफ होती है। सबको पता ना, force is equal to minus small E capital E, ये इलेक्ट्रॉन पे फोर्स होता है जो electric field के अपोजिट है। अगर electric field इधर है तो फोर्स इधर इधर लगेगा और इसका एक्सेलरेशन वेक्टर भी इधर ही होगा। तो जब time t is equal to zero पर था तो t is equal to zero पर कितनी वेलोसिटी थी, वी नॉट थी। जैसे ही हम छोड़ेंगे इनिशियल वेलोसिटी इतना देंगे तो उसके बाद आ, वो उसकी वेलोसिटी चेंज हो जाएगी, टी टाइम बाद उसकी वेलोसिटी चेंज हो जाएगी क्योंकि इधर की डायरेक्शन में उस पर एक फोर्स लगने लगेगा, ठीक है। तो velocity is a function of time है, वेलोसिटी चेंज हो जाएगी टी टाइम बाद। तो वेलोसिटी तो de Broglie wavelength after time t, t time बाद उसकी डी ब्रोगली वेवलेंथ निकालना है। अब डी ब्रोगली वेवलेंथ होता क्या है यार, lambda is equal to h upon m v momentum होता है। तो अगर देखोगे जब t is equal to zero पर यहाँ था उसकी वेलोसिटी थी इधर को डायरेक्शन में, तो इधर ही जा रहा, तो वेलोसिटी भी इधर है, एक्सेलरेशन भी इधर है, फोर्स भी इधर है, क्लियर है ये। तो टी टाइम बाद वेलोसिटी बदल जाएगी तो ऑब्वियसली लैम्डा बदल जाएगा यार, तो वेलोसिटी बदल जाएगी ना यार, फोर्स लग जाएगा तो, तो लैम्डा बदल जाएगा। तो पहले इनिशियली जो लैम्डा था, यहाँ पर जो लैम्डा था वो लैम्डा नॉट था, तो टी टाइम बाद लैम्डा नॉट रही नहीं रहेगा, मतलब डी ऑप्शन कभी सही नहीं हो सकता।
क्लियर है? तो सबसे पहले दो केस है, पहले t इक्वल टू जीरो पर लगा देते हैं इनिशियल वेलोसिटी कंडीशन और टी टाइम बाद लगा देते हैं इक्वेशन, प्रॉब्लम हो जाएगा। तो t is equal to zero पर अगर मैं लगाऊंगा तो ये लैम्डा नॉट आ जाएगा और h upon m velocity v naught आ जाएगी, equation number first. After t time बाद, आफ्टर टाइम टी बीत चुका होगा तो टी टाइम बाद अगर मैं वेलोसिटी देख लूं कि कितना होगा, तो टी टाइम बाद हम सबको पता है कि जो इलेक्ट्रॉन है उसका मास, अ, एक कांस्टेंट है, electric field भी कांस्टेंट है, अ, तो एक्सेलेरेशन उस पर फोर्स कांस्टेंट लगेगा और एक्सेलेरेशन कांस्टेंट होगा। तो उस पर जो electric force is equal to लगेगा वो लगेगा Q E that is M A. तो एक constant acceleration E capital E upon M से चलेगा और इस एक्सेलेरेशन की डायरेक्शन पॉजिटिव राइट की डायरेक्शन में है। तो इसका मतलब ये हुआ कि first equation of motion valid होगा और यहाँ लगाया जा सकता है क्योंकि एक्सेलेरेशन कांस्टेंट है। पूरे ही फिजिक्स में अगर एक्सेलेरेशन कांस्टेंट है तो ये इक्वेशन ऑफ मोशन अप्लाई किए जा सकते हैं। तो velocity आफ्टर टाइम टी आ जाएगा, initial velocity v naught, acceleration, acceleration की वैल्यू डाल दो, small E capital E mass m और टाइम। तो जो वेलोसिटी है वो टाइम डिपेंडेंट आ जाएगी, ये जो वेलोसिटी है वो टाइम डिपेंडेंट। अब इसी वेलोसिटी को अगर मैं यहाँ पे रख दूंगा, चलो इस वेलोसिटी को अगर मैं अपनी डी ब्रोगली वेवलेंथ लैम्डा, अ, में रख दूं तो मुझे जो मिलेगा वो एच अपान एम भी होता है। तो वेलोसिटी की वैल्यू रख दो तो यह आ जाएगा v naught plus small E capital E time T और एम, ये वाली चीज़। तो यहाँ से बच्चों अगर मैं वी नॉट कॉमन ले लूँ तो H M V naught common ले लिए तो one plus small E capital E time T और एम वी नॉट यहाँ बच जाएगा प्यारे बच्चों। तो और ये जो तुम देख रहे हो लैम्डा, ये वाला जो चीज़ है दिस वन, वो तो लैम्डा नॉट ही तो है, ये लैम्डा नॉट ही तो है। तो lambda naught is equal to और one plus small E capital E T divided by M V naught, this is the de Broglie wavelength, time dependent आ रहा है। मतलब इस हिसाब से देख लो, uh, lambda one plus small E lambda upon one plus small E capital, मतलब फर्स्ट ऑप्शन सही है। ठीक है, चलो वीडियो।